हेलो, नमस्कार, जय हिंद। आज का टॉपिक है APS के लिए hindi पेपर बनाने वाला मजाक करता है, कहीं से बनाता है तो अलग चीज़ है, अगर नहीं तो अच्छे ढंग से बनता है तो यहीं से आएगा, इस बात की गारंटी है। पत्र लेखन, पत्र लेखन, पत्र लेखन में हमने टाइपिंग नहीं कराकर, टाइपिस्ट टाइप नहीं करा करके लिखवा के हमने पेज पर लिखवा के फोटो डलवाया है इसमें, तो थोड़ा सा मैनेज करना पड़ेगा आपको। पत्र लेखन जो है आधार पहले लेंगे, किस आधार पर पत्र लेखन को बांटा गया है, तो एक आधार होगा लिखने के आधार पर और एक होगा आवश्यकता के आधार पर। आवश्यकता किस प्रकार से पड़ती है और लिखने के लिए किस प्रकार से लिखा जाता है, औपचारिक रूप से लिखा जा रहा है या अनौपचारिक रूप से लिखा जा रहा है, किस आधार किस प्रकार से लिखा जा रहा है, तो लिखने के आधार पर और एक आवश्यकता किस प्रकार की पड़ गई तो उस आवश्यकता के आधार पर दो पर आधारों में बांटेंगे। लिखने के आधार पर अगर हम बांटें तो दो भागों में बांटेंगे, एक औपचारिक पत्र फॉर्मल लेटर, एक अनौपचारिक पत्र इनफॉर्मल लेटर। औपचारिक पत्र जिसमें औपचारिकता का विशेष ध्यान दिया जाता है, और और अनौपचारिक पत्र ये जो ऑफिशियल प्रकार के नहीं होते हैं। औपचारिक पत्र जो है ये पुनः दो भागों में बढ़ता है, एक व्यापारिक पत्र और एक सरकारी अथवा अर्ध सरकारी पत्र। व्यापारिक पत्र और सरकारी अथवा अर्ध सरकारी पत्र। औपचारिक पत्र, अनौपचारिक पत्र और औपचारिक पत्र। अनौपचारिक पत्र ये अनऑफिशियल होता है और औपचारिक पत्र फॉर्मल लेटर ऑफिशियल होता है। फॉर्मल लेटर इस दो भागों में पुनः बांटते हैं, व्यापारिक पत्र बिजनेस लेटर और सरकारी अथवा अर्ध सरकारी पत्र गवर्नमेंट अथवा सेमी गवर्नमेंट लेटर। गवर्नमेंट अथवा सेमी गवर्नमेंट लेटर अर्थात सरकारी अथवा अर्ध सरकारी पत्र को पुनः कई भागों में बांटते हैं, जैसे प्रार्थना पत्र, इसके रूप है प्रारूप है, आवेदन पत्र एप्लीकेशन लेटर, शिकायत पत्र कंप्लेंट लेटर। उसी प्रकार से अनौपचारिक पत्र को भी कई भागों में बांटते हैं, जैसे सामाजिक पत्र, बधाई पत्र कंग्रेचुलेशन लेटर, निमंत्रण पत्र इनविटेशन लेटर, संतावना या शोक पत्र, पिता को पत्र। इस प्रकार से और भी बहुत सारे हैं। यहाँ डॉट डॉट लिखा है ना, इसका मतलब कि और भी बहुत सारे हैं। तो इस प्रकार से मतलब एक कुछ उदाहरण है इसके। ये, ये जो उदाहरण है ये इसके उदाहरण है, यानी कि सरकारी पत्र अथवा सरकारी पत्र के सब उदाहरण है। ये सामाजिक और बधाई ये सब उदाहरण अनौपचारिक पत्र के हैं। और इसी प्रकार से एक वर्गीकरण होगा आवश्यकता के आधार पर, आवश्यकता किस प्रकार से पड़ती है, तो शासकीय पत्र हो सकता है, अर्धशासकीय पत्र हो सकता है, अशासकीय पत्र हो सकता है और कार्यालय पत्र हो सकता है, विज्ञप्ति हो सकती है और, और भी बहुत सारे हो सकते हैं। इस प्रकार से डॉट डॉट जिसे विविध हमने लिख दिया है।
शासकीय, अर्धशासकीय, अशासकीय, कार्यालय, विज्ञप्ति और विविध, और भी बहुत सारे। तो इसमें क्या क्या है सबके बारे में डिटेल्स में देखते हैं बारी बारी से। आवश्यकता के आधार पर शासकीय, अर्धशासकीय, अशासकीय, कार्यालय पत्र, विज्ञप्ति पर और विविध पत्र। इसको अभी जो जो मैंने बताया उसको पुनः से डिस्ट्रीब्यूट करें अगर, तो शासकीय पत्र जो है इसके कुछ उदाहरण जो होंगे वो होंगे परिपत्र, द्रुतगामी, पृष्ठांकन और अनुस्मारक। ये शासकीय पत्र के उदाहरण होंगे। यहीं से आपसे आपके क्वेश्चन बनेगा कि निम्नलिखित में से कौन सा शासकीय पत्र का उदाहरण नहीं होगा या अथवा होगा। तो इस प्रकार से परिपत्र, द्रुतगामी, पृष्ठांकन और अनुस्मारक ये शासकीय पत्र के उदाहरण हैं। उसके बाद अर्धशासकीय पत्र होता है, उसके बाद अशासकीय पत्र, नॉन गवर्नमेंट। उसके बाद देखिए हमने अभी यहीं कंफर्म कर दें, शासकीय का मतलब होता है सरकारी, शासकीय का है अथवा सरकारी का एक ही बात है। अर्धशासकीय का मतलब कि अर्ध सरकारी, अर्धशासकीय बोले या अर्ध सरकारी बोले एक ही बात हुई। अशासकीय मतलब नॉन गवर्नमेंट, असरकारी। उसी प्रकार से होता है कार्यालय पत्र। कार्यालय पत्र के उदाहरण है कार्यालय ज्ञापन, कार्यालय आदेश, कार्यालय ज्ञापन और कार्यालय आदेश। उसके बाद विज्ञप्ति, विज्ञप्ति के उदाहरण हो गए संविधिक, प्रशासकीय, प्रेस विज्ञप्ति, सूचना, विज्ञापन, प्रेस नोट इत्यादि सब उदाहरण होंगे। सब बारिश दे, बारी बारिश देखेंगे सबको, जो सबको नहीं जो इंपॉर्टेंट होंगे। विविध में आएंगे रेडियोग्राम, टेलीग्राम, प्रस्ताव, घोषणा, डिस्पैच, शोक संदेश, सेवीग्राम। अब देखते हैं औपचारिक पत्र, फॉर्मल लेटर, जो किसी सरकारी या व्यवसायिक संस्था अथवा किसी अधिकारी के द्वारा किसी व्यक्ति अथवा संस्था को लिखा जाता है, यानी कि सरकारी तौर पर जो किसी सरकारी संस्था के द्वारा अथवा किसी सरकारी व्यक्ति के द्वारा किसी भी संस्था को अथवा व्यक्ति को लिखा जाता है उसे सरकारी पत्र कहते हैं। जैसे एक प्रारूप यहाँ पर औपचारिक पत्र का प्रारूप है, औपचारिक पत्र अथवा सरकारी औपचारिक पत्र का प्रारूप यहाँ पर दिखा गया है। पहले पता लिखेंगे, फिर दिनांक लिखेंगे, उसके बाद लिखेंगे सेवा में, यानी जिसे भी भेजना हो। उसके बाद विषय जरूरी होगा, इसमें विषय लिखना जरूरी होता है कि किस विषय में आप पत्र लिख रहे हैं, उसका सब्जेक्ट क्या है। उसके बाद श्रीमान जी लिखकर उसके बाद अपना जो भी डिस्क्रिप्शन लिखना होगा वहाँ पर लिखेंगे या डिस्क्राइब करेंगे। उसके बाद ये नीचे धन्यवाद, आपका आज्ञाकारी शिष्य, आपका भारी या नाम या कुछ भी जो कुछ भी आपका लिखना हो तो उस प्रकार से लिखते हैं, शिष्य या जो कुछ भी है। व्यापारिक पत्र या व्यवसायिक पत्र, बिजनेस लेटर, हमने बताया था औपचारिक पत्र को दो भाग में बांटते हैं, तो पहला होगा व्यापारिक पत्र या व्यवसायिक पत्र, बिजनेस लेटर। जब किसी व्यक्ति अथवा कंपनी के द्वारा दूसरे व्यक्ति या कंपनी के साथ बिजनेस हेतु पत्र लिखा जाता है तो वह व्यापारिक अथवा व्यवसायिक पत्र कहलाता है। किसी भी व्यक्ति के द्वारा अथवा किसी भी कंपनी के द्वारा अन्य किसी व्यक्ति को अथवा किसी कंपनी को जब पत्र लिखा जाएगा बिजनेस के पर्पज से तो उसे बिजनेस लेटर या व्यापारिक पत्र या व्यवसायिक पत्र कहेंगे।
ये के प्रारूप है, ये प्रारूप महेश कुमार, दिनेश कुमार, इलेक्ट्रॉनिक्स यादव के थोक व्यापारी, दिस लक्ष्मी नगर दिल्ली इतना, यानी कि इसका यहाँ एड्रेस लिखा गया। उसके बाद अपना नाम लिखेंगे, उसके बाद दिनांक उनांक लिखेंगे, उसके बाद नीचे यहाँ पर जो जो लिखना होगा उसके बाद लिखेंगे। यहाँ पर नहीं है, सेवा में है, सेवा में के बाद सेवा में किसको लिखे हैं यहाँ पर लिख दिए, उसके बाद लिखेंगे। यानी कि पहले प्रेषक का ही नाम लिखा जाता है इसमें व्यापारिक पत्र में, उसके बाद डेट लिखकर पत्र संख्या लिखकर और सेवा में लिखा जाता है जिसको भेजना होता है। सरकारी पत्र गवर्नमेंट या अर्ध सरकारी सेमी ऑफिशियल संस्था हेतु। जब किसी सरकारी संस्था के द्वारा दूसरे सरकारी या अर्ध सरकारी संस्था के साथ ऑफिशियल रूप से पत्र व्यवहार किया जाता है तो ऐसे सरकारी, ऐसे पत्र सरकारी या ऑफिशियल पत्र कहे जाते हैं। जब किसी सरकारी संस्था के द्वारा दूसरे सरकारी अथवा अर्ध सरकारी संस्था को, सरकारी अथवा अर्ध सरकारी संस्था को, कोई भी सरकारी संस्था जो है दूसरे किसी सरकारी संस्था को अथवा किसी अर्ध सरकारी संस्था को ही अगर पत्र भेजती है तो उसे सरकारी अथवा अर्ध सरकारी अथवा शासकीय अथवा अर्ध शासकीय पत्र से बोलते हैं। जैसे एक फॉर्मेट यहाँ पर दिया गया है, सेवा में देश जहाँ भी भेजना हो, कार्यालय पद का नाम, कार्यालय का नाम, विभाग, यानी कि पदनाम और विभाग दोनों लिखना जरूरी होगा इसमें। इसके बाद विषय लिखेंगे। सरकारी पद में हमेशा, पत्र में हमेशा विषय लिखना पड़ेगा। किस विषय, किस विषय में आप लिख रहे हैं तो विषय लिखेंगे। उसके बाद महोदय महोदया जो कुछ भी लिखना है, संबोधन करना है तो संबोधन करेंगे। उसके बाद अपना डिटेल्स यहाँ पर लिखेंगे। उसके बाद धन्यवाद लिखकर भवदीय अपना नाम यहाँ और पता लिखेंगे यहाँ पर, मतलब नाम पता का मतलब कि आप किस पोस्ट पर हैं, सरकारी की तरफ से, सरकारी कार्यालय की तरफ से भेजेंगे ना, क्योंकि सरकार है, पर्सनल तो भेजेंगे नहीं, तो उस हिसाब से पोस्ट वोस्ट लिखेंगे। इसी प्रकार से होता है प्रार्थना पत्र। प्रार्थना पत्र तो प्रार्थना पत्र तो जैसे छुट्टी के लिए प्रधानाचार्य का आवेदन पत्र खूब लिखे होंगे आप लोग कि आज हमारी <laughs> बुखार आके आने के कारण आज छुट्टी स्कूल नहीं आ सकता। तो इस प्रकार के कुछ भी कारण होता था पहले, पहले बुखार ही दिखाया जाता था कि बुखार आ गया, चाहे कुछ कोई भी कारण रहा हो, चाहे ना कारण रहा तो भी दिखाया जाता था। तो इस प्रकार से आप खूब लिखे होंगे, तो ये तो याद ही होगा। सेवा में दिस विषय लिखेंगे, ये इसके कारण, फिर लिखेंगे कि हमारा इतना डिग्री बुखार होगा, ये हो गया, वो हो गया, इसको देखकर बुखार चढ़ गया, उसको देखकर बुखार चढ़ गया, ये जो कुछ भी। उसके बाद आपका आज्ञाकारी शिष्य और जो भी जो। शिकायती पत्र, कंप्लेंट लेटर, जब किसी संस्था या व्यक्ति के खिलाफ शिकायत दर्ज की जाती है तो उसे शिकायती पत्र कहते हैं। जैसे ये एक फॉर्मेट है, सेवा में जिसे शिकायत भेज रहे हैं, जैसे थानाध्यक्ष को भेज रहे हैं अथवा नगर पालिका अध्यक्ष को भेज रहे हैं अथवा जिसे भेज रहे हैं। उसके बाद विषय लिखेंगे, क्या विषय है आपका, कि किस बारे में शिकायत कर रहे हैं या क्या कर रहे हैं। उसके बाद महोदय महोदय लिखकर इसमें इस प्रकार से लिखेंगे, घटना लिखेंगे। घटना में इसमें होता है एक दो तीन चार लिखते हैं, हालांकि इसको यहाँ से लिखते हैं पैराग्राफ से, तो हर पैराग्राफ पर नंबरिंग की जाती है, इसमें नंबरिंग करके लिखी जाती है। उसके बाद नीचे डेट लिखा जाता है और यहाँ पर प्रार्थी प्रार्थिनी अपना नाम और पता लिखता है।
आवेदन पत्र, इस तरह के पत्र में जब कोई किसी नौकरी या कहीं की स्कूल कॉलेज में एडमिशन के लिए आवेदन करता है तो आवेदन पत्र उस प्रकार से होता है। जैसे सेवा में दिस, किसको आप पत्र लिख रहे हैं यहाँ पर लिख देंगे, उसके बाद महोदय लिखकर अपना जो कुछ भी है, उसके बाद अपना डिटेल्स यहाँ पर सबमिट करेंगे कि आपने क्या पढ़ा है क्या नहीं पढ़ा है किस प्रकार से, तो डिटेल्स सबमिट करेंगे क्योंकि आप आवेदन कर रहे हैं किसी का चीज़ को लेना। उसके बाद यहाँ पर और लिखेंगे जो कुछ भी लिखना है उस बारे में। उसके बाद दिनांक लिखेंगे, संलग्नक लिखेंगे, क्योंकि आवेदन कर रहे हैं तो संलग्न संलग्नक जरूरी है, क्योंकि जब आवेदन पोस्ट किसी पोस्ट के लिए किसी नौकरी के लिए, के लिए कर रहे हैं तो अपना क्वालिफिकेशन दिखाएंगे, मार्कशीट इत्यादि कुछ दिखाएंगे, तो उसे संलग्न करना पड़ता है। तो ये ऐसा क्वेश्चन भी बना है कि किस किस प्रकार के पत्र में आवश्यक रूप से संलग्नक होता है। संलग्नक का मतलब कि जो संलग्न किया जा रहा है, तो आवेदन पत्र में आवश्यक रूप से संलग्नक होता ही है। नेक्स्ट देखते हैं ऑफिशियल औपचारिक पत्र के प्रकार। ऑफिशियल औपचारिक पत्र अर्धशासकीय सरकारी पत्र, अर्ध सरकारी पत्र, अशासकीय पत्र या असरकारी पत्र, पृष्ठांकन पत्र, संकल्प या प्रस्ताव, स्वीकृति या मंजूरी पत्र, प्रेस विज्ञप्ति, सूचना, पार, पावती, निविदा, कार्यालय टिप्पणी, आरोप पत्र, रेडियोग्राम, मितव्यय पत्र, विज्ञापन, सब, डिस्पैच, अशुद्धि पत्र, शुद्धि पत्र, परिशिष्ट, उद्घोषणा, अंतर्विभागीय। नेक्स्ट है अनौपचारिक पत्र, इनफॉर्मल लेटर। अनौपचारिक पत्र उनको कहा जाता है जो किसी व्यक्ति के द्वारा अपने निजी रिश्तेदारों, मित्रगणों, माता पिता, पुत्री पुत्री इत्यादि को लिखा जाता है। ऐसे पत्र में बधाई संदेश, निमंत्रण पत्र, शोक संदेश, पिता को पत्र, मित्र को पत्र इत्यादि हो सकते हैं, यानी कि जो अपने संबंधियों के द्वारा लिखे जाते हैं अथवा जो सामाजिक सामाजिक लोगों के द्वारा अपने समाज के प्रति लिखा जाता है, तो वो जो है अनौपचारिक पत्र कहलाता है। अनौपचारिक पत्र का एक उदाहरण आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पर, प्रारूप है। पता लिखेंगे, फिर दिनांक लिखेंगे किस दिन के लिए, फिर लिखेंगे प्रिय मित्र, प्रिय भाई, प्रिय पत्नी, प्रिय पिता, प्रिय पुत्र या प्रिय बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड, जो कुछ भी होगा तो प्रिय यहाँ पर लिख देंगे। उसके बाद बहुत प्यार, प्यार या आशीर्वाद जो कुछ भी देंगे। उसके बाद अपना मैटर यहाँ पर लिखेंगे। उसके बाद लिखेंगे तुम्हारा भाई या तुम्हारा मित्र या जो कुछ भी है यहाँ पर जो लिखने वाला है उसका नाम, नाम और ये लिख देंगे। बताओ अनौपचारिक पत्र के प्रकार। अनौपचारिक पत्र, टाइप्स ऑफ इनफॉर्मल लेटर। एक सामाजिक पत्र होता है अनौपचारिक पत्र में ही, जब कोई व्यक्ति अपने सगे संबंधी या किसी मित्र को लिखता है तो ऐसे पत्र को यह पत्र सामाजिक पत्र कहा जाता है। इस तरह के पत्र में शोक संदेश आ सकता है, निमंत्रण पत्र आ सकता है, इत्यादि, बधाई पत्र आ सकता है, कुछ भी आ सकता है। तो सांत्वना पत्र एक होता है, ऐसे पत्र जिसमें किसी व्यक्ति की मृत्यु की सूचना हो अथवा मृत्यु के बाद होने वाले कार्यक्रमों के बारे में बताया गया हो, ऐसे शोक पत्र या सांत्वना पत्र या कहे कहे जाते हैं। इन्हें शोक पत्र या सांत्वना पत्र कहते हैं कि भाई जो हुआ हुआ, तुम्हारे दादाजी मर गए, कोई बात नहीं, प्रभु की सब ऊपर वाले जो करता है सही करता है, हम तुम्हारे साथ हैं, प्रॉब्लम मरना पड़। तो इस प्रकार की जो सांत्वना दी जाती है वो सांत्वना पत्र या शोक पत्र कहे जाते हैं।
बधाई पत्र, कंग्रेचुलेशन लेटर। बधाई पत्र ऐसे पत्र होते हैं जो अपने मित्र को अथवा किसी को भी, सगे संबंधी किसी को भी इनफॉर्मल रूप से पत्र भेजा जाता है, उसमें बधाई दी जाती है कि बधाई हो, आपने हाई स्कूल टॉप कर दिया है, या बधाई हो, आप सेलेक्ट हो गए हैं। उसके बाद इसमें प्रारूप देखें यहाँ पर, इसमें सबसे पहले जहाँ भेजना होता है, जिस मित्र को भेजना होता है उसका एड्रेस लिखेंगे, डेट लिखेंगे और प्रिय सुरेश, प्रिय रमेश, प्रिय राधा, प्रिय राधिका, जो कुछ भी लिखना है आप लिखेंगे, आपका मित्र जो है अथवा जो कुछ भी संबंधी है। उसके बाद इसमें यहाँ पर डिस्क्राइब करेंगे कि क्या आपको दुख हुई, आपको खुशी हुई, कि आपको जलन हुई, उसका <laughs> वो सिलेक्ट हो गया तो आपको जलन हो रही है, जो कुछ भी हो रही है आप यहाँ पर डिस्क्राइब करेंगे। उसके बाद लिखेंगे धन्यवाद और तुम्हारा मित्र या तुम्हारा भाई, तुम्हारा बहन, या जो कुछ भी हो, और अपना नाम लिख देंगे। नेक्स्ट होता है निमंत्रण पत्र, इन्विटेशन लेटर। इस तरह के पत्रों का उपयोग तब किया जाता है जब हमें किसी को किसी समारोह के लिए आमंत्रण देना होता है। आमंत्रण देने के लिए लिखे गए पत्र को निमंत्रण पत्र कहा जाता है, किसी को चीज़ को इन्वाइट करने के लिए। जैसे ये मंगलम भगवान विष्णु मंगलम गरुड़ ध्वजा मंगलम पुंडरीकांश मंगलाय तनो हरि, यानी इस प्रकार से जो है कि आपको कार्ड मिलता है कि भैया हमारे हमारे चाची के शादी में जुलूल से जुलूल आना, इस प्रकार से होता है ना। <laughs> निवेदक एक होता है, भले उसके घर में बड़े बच्चे हो, छोटे बच्चे हों या हो ना हो, सब बुजुर्ग हों, लेकिन फिर भी एक लाइन लिखी रहती है कि मेरे चाचा के शादी में जुलूल से जुलूल आना, इस प्रकार से। तो ये होता है निमंत्रण पत्र। आपके पास रोज आते होंगे तो, तो इसे तो आप जानते होंगे। पिता को पत्र, इस तरह के पत्र में माता पिता को नमस्कार या सादर प्रणाम बोलकर बड़ों का हालचाल पूछा जाता है और इसमें आशीर्वाद की कामना रखकर पत्र को शुरू करना होता है। इसके बाद पत्र में अपने बारे में बताकर विस्तृत जानकारी को दर्ज करना होता है। अंत में माता पिता को मेरा प्रणाम के साथ आज्ञाकारी पुत्र लिखकर पत्र को समाप्त कर दिया जाता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल यहाँ है बाहुबली चौक बारह पत्थर सिवानी दिनांक, यानी कि जहाँ भेज रहे हैं वहाँ का एड्रेस लिखेंगे, फिर दिनांक लिखेंगे यहाँ पर पूज्य पिताजी, पूज्य माताजी, या जो कुछ जिसको भी लिखना है, चरण स्पर्श प्रणाम लिखेंगे। उसके बाद आप इस अपने बारे में या तो हाल चाल पूछेंगे अथवा अपने बारे में लिखेंगे कि हम अच्छे से हैं, हम अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं, पढ़ाई नहीं कर रहे हैं, जो है कि कहाँ जा रहे हैं, कहाँ नहीं जा रहे हैं, मतलब जो कुछ भी आपको अच्छे अच्छे बारे में लिखना है। भले ही आप जाके उधर <laughs> लड़की देख रहे हो या कुछ भी कर रहे हो, लेकिन वो सब नहीं लिखेंगे, आप अच्छे अच्छे अपने बारे में लिखेंगे और लिखकर अच्छे अच्छे लिखकर उसके बाद अच्छे अच्छे लिखकर आप लिख देंगे आपका प्रिय पुत्र राहुल, आपका आज्ञाकारी पुत्र राहुल, फाहुल साहुल जो कुछ है, प्रिय पुत्र आज्ञाकारी, भले ही आज्ञा ना मानते हो लेकिन आज्ञाकारी लिख देंगे। औपचारिक फॉर्मल और अनौपचारिक पत्र में अंतर। औपचारिक पत्र और अनौपचारिक पत्र में अंतर क्या होता है? औपचारिक पत्रों का उपयोग सरकारी अथवा ऑफिशियल सूचनाओं के संवाद हेतु किया जाता है, यानी औपचारिक रूप से किया जाता है ऑफिशियल रूप में। जबकि अनौपचारिक पत्रों का उपयोग पारिवारिक, निजी सगे संबंधियों, मित्रों आदि के लिए किया जाता है।
औपचारिक पत्रों में प्रार्थना पत्र, शिकायत पत्र, आवेदन पत्र आदि हो सकता है। अनौपचारिक पत्रों में निमंत्रण पत्र, बधाई पत्र, पिता को पत्र इस प्रकार के होते हैं संबंधियों में। औपचारिक पत्र में व्यापार हेतु व्यावसायिक पत्र का भी उपयोग किया जाता है। अनौपचारिक पत्र में किसी भी तरह के व्यावसायिक पत्र का उपयोग नहीं किया जा सकता, क्योंकि व्यावसायिक पत्र औपचारिक में आ जाएगा। औपचारिक पत्र में पत्र का उद्देश्य, विषय आदि लिखना जरूरी होता है। किस विषय में लिख रहे हैं, आपका उद्देश्य क्या है, क्योंकि पढ़ने वाला जो होता है उस आपके उसके पास इतना टाइम नहीं है कि आपका पूरा पत्र पढ़े उसके बाद विषय समझे। वो ऑफिशियल आदमी होता है, सरकारी आदमी होता है, मन मनमर्जी से काम करता है। लेकिन अनौपचारिक पत्र जब आप लिखेंगे तो अब वो आपका रिश्तेदार, आपका दोस्त या तो आपका सगे संबंधी पढ़ेगा, तो आपकी एक एक चीज़ों को पढ़ेगा, एक एक लाइन को पढ़ेगा, आपकी भावनाओं को तक की पढ़ लेगा वो तो, क्योंकि आपका संबंधी है वो। तो अनौपचारिक पत्र में विषय उद्देश्य लिखना ऐच्छिक होता है, आप चाहे तो लिख सकते हैं, चाहे तो नहीं लिख सकते हैं। औपचारिक पत्र में भाव एवं विचारों का कोई विशेष महत्व नहीं होता है औपचारिक पत्र में, इसीलिए विषय लिखा जाता है। किसी विषय में लिख रहे हैं, उस विषय पर जो है कि आपका भाव क्या है वो वो इतना मैटर नहीं करता है। लेकिन अनौपचारिक पत्र में भाव और विचारों का मैटर करता है। किस भाव से आप उसको लिख रहे हैं, उसको कंग्रेचुलेशन लेटर भेज रहे हैं तो क्या आपको जलन हो रही है या आपको खुशी हो रही है, निर्भर करता है उस पर आपके विचार। इसी प्रकार से औपचारिक पत्र में मुख्यतः तीन भागों में प्रारूप लिखा जाता है। अभी तीन भाग हमने दिखाया। अनौपचारिक पत्र मुख्यतः दो भागों में लिखा जाता है। केवल जहाँ भेजते हैं उसके पूज्य पिताजी, पूज्य माताजी, जो कुछ भी है, चरण स्पर्श प्रणाम इत्यादि, उसके बाद अपना विषय लिखेंगे। औपचारिक पत्र फॉर्मल लेटर तथा अनौपचारिक पत्र इनफॉर्मल लेटर के तत्व। औपचारिक पत्र के तत्व क्या होते हैं? सरलता होनी चाहिए उसमें, ये नहीं कठिन कठिन शब्द लिख दें, पता चला कि ऑफिसर को, जिस ऑफिसर को भेज रहे हैं उसे समझ में नहीं आए। आप हो सकता है कि hindi के विशेषज्ञ हों, लेकिन वो जरूरी नहीं है ना कि hindi का विशेषज्ञ है, वो इंग्लिश का विशेषज्ञ हो सकता है या कुछ नहीं हो सकता है, तो अलग बात है। तो सरल भाषा में, स्पष्ट भाषा में लिखना चाहिए। स्पष्ट भाषा में लिखेंगे, कम से कम भाषा में लिखे, स्पष्ट लिखेंगे ताकि वो पढ़े और तुरंत समझ जाए। निश्चयात्मकता होना चाहिए, यानी कि किसी एक निश्चित बिंदु को केंद्रित करके ही लिखे जाए कि उस बिंदु पर उसका ध्यान जाए। संक्षिप्तता होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा बड़े लेटर लिखेंगे तो पढ़ेगा ही नहीं, तो संक्षिप्त रूप में लिखेंगे। मौलिकता होनी चाहिए, यानी कि जो मूल आपका तत्व है, जो मूल बातें हैं उसी को लिखना चाहिए। और उद्देश्य पर पूर्णता होना चाहिए, आपका उद्देश्य क्या है वो समझ में आ जाए उसको। अनौपचारिक पत्र में क्या होता है, संक्षिप्तता इसमें भी होनी चाहिए। संक्षिप्तता होगी तो ठीक है, अगर नहीं भी होगी तो कोई बड़ी बात नहीं है, किसी संक्षिप्तता एक विकल्प हो सकता है। मौलिकता होनी चाहिए, आपका मूल पत्र बात क्या है, क्या लिखना चाहते हो तो स्पष्ट होना चाहिए। प्रेषक का पता होना चाहिए, यहाँ प्रेषक का पता नहीं भी होगा तो कोई बात नहीं कि वो ऑफिशियल रूप से लिख रहा है तो ऑफिस का पता होगा, प्रेषक का पता नहीं होगा कोई मतलब नहीं। यहाँ दिनांक लिखा होना चाहिए, किस डेट को लिखा जा रहा है। मूल संबोधन होना चाहिए, संबोधन तो होना चाहिए ना, प्रिय माता जी, प्रिय पिताजी या कुछ भी। विषय कंपलसरी नहीं है, हो तो ठीक है, नहीं हो तो भी ठीक है। इसमें विषय कंपलसरी होता है, इसमें विषय कंपलसरी होता है। विस्तृत वर्णन करना चाहिए, क्योंकि वो आपकी भावनाओं को समझ रहे हैं। आप अपनी भावनाएं उसमें लिख रहे हैं, अपने संबंधियों को जब लिख रहे हैं तो आप अपनी भावनाओं को लिख रहे हैं, तो भावनाओं तो बिल्कुल साठ में नहीं समझाया जा सकता ना, इसलिए विस्तृत वर्णन किया जाना चाहिए। यहाँ पर भावनाओं को नहीं समझना, इसे केवल वस्तु को समझना है, विषय वस्तु को समझना है, तो भावनाएं यहाँ पर महत्वपूर्ण नहीं है, तो इसलिए संक्षिप्त में लिखा जाता है। उद्देश्य पूर्णता होना चाहिए, आपका उद्देश्य क्या है वो तो पता चलना ही चाहिए, और नाम किसने लिखा है यही नहीं पता चलेगा तो फिर क्या पता चलेगा। सरकारी पत्र अथवा शासकीय पत्र, ऑफिशियल लेटर, अर्ध सरकारी पत्र या अर्ध शासकीय पत्र, सेमी ऑफिशियल लेटर, इन दोनों में अंतर क्या है इसको देखते हैं। हालांकि अंतर एक बार मैं बता चुका, फिर भी एक बार बता देता हूँ। ऐसा पत्र जिसमें सरकार के किसी एक कार्यालय से दूसरे कार्यालय के लिए किसी नीति निर्माण, समस्या निदान, नीति निर्धारण इत्यादि का विषय हो। एक कार्यालय से एक ऑफिस से दूसरे ऑफिस को भेजा जा रहा है, उसमें नीति निर्माण के लिए या समस्या निर्माण के लिए कोई विषय हो, उसे सरकारी पत्र कहते हैं या शासकीय पत्र कहते हैं। यानी कि जो सरकारी ऑफिसों से होता हो, जो शासन चलाने के लिए होता हो। अर्ध सरकारी और शासकीय पत्र क्या होता है, यह एक से दूसरे कार्यालय को लिखा न लिखकर एक अधिकारी द्वारा दूसरे अधिकारी को व्यक्तिगत रूप से लिखा जाता है। अर्ध सरकारी है यानी कि सरकारी व्यक्ति इसे भी लिखेगा, लेकिन वह अधिकारी ही लिखेगा अपनी तरफ से, पर्सनली लिखेगा, पूरे ऑफिस की तरफ से नहीं लिखेगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल एक डीएम किसी एसडीएम का पत्र लिखता है तो डीएम ऑफिस से एसडीएम ऑफिस को लिखा जाएगा, तो वो आ जाएगा सरकारी पत्र में। लेकिन डीएम अगर व्यक्तिगत रूप से उसी को लिखता है केवल डीएम के नाम से ही, तो वो अर्ध सरकारी पत्र में आ जाएगा। इस प्रकार से सरकारी पत्र में संक्षिप्तता होनी चाहिए। अन्य पुरुष शैली में इसको लिखा जाता है। अन्य पुरुष शैली में लिखा जाएगा, एक ऑफिस दूसरे ऑफिस को भेजेगा तो इसमें बहुत सारे लोग होंगे, तो आप डायरेक्ट नहीं कह सकते आपको कहा जा रहा है, तो अन्य पुरुष शैली में इसको लिखा जाता है। प्रथम पैरा की संख्या इसमें नहीं होती है, इसमें जब लिखा जाता है, अभी दिखाएंगे उसका प्रारूप, तो प्रथम पैरा को नंबरिंग नहीं किया जाता है। प्रथम पैरा जब समाप्त होता है तो अगली बात अगले पैरा से जब शुरू किया जाता है तो वहाँ नंबरिंग करें, दो तीन चार, तो एक नंबर नहीं होता है, दो नंबर शुरू होता है। अधिकांश सरकारी पत्र सरकारी पत्र में ही आते हैं, अधिकांश जो पत्र जाते हैं वो सरकारी पत्र में ही आता है, क्योंकि पर्सनली कोई जल्दी नहीं भेजता है। अधिकांश यही होता है कि ऑफिस टू ऑफिस भेजा जाता है, पर्सनली नाम से नहीं भेजा जाता है, नाम से भेजेगा अर्ध सरकारी में आ जाएगा। पीए के द्वारा देखा जा सकता है। पीए का मतलब पर्सनल असिस्टेंट, उस ऑफिस का जो भी पर्सनल असिस्टेंट है तो उस वो उसको देख सकता है, उसको खोल सकता है, देख सकता है, क्योंकि वो ऑफिस का ऑफिस के लिए वो उत्तरदायी है ना। निजी संगठन को लिखे जा सकते हैं ये, लेकिन विषय सरकारी होनी चाहिए। ये सरकारी पत्र जरूरी नहीं है कि सरकारी तो सरकारी ऑफिस में लिखा जाए, सरकारी ऑफिस से निजी ऑफिस को भी लिखा जा सकता है, लेकिन उसका विषय जो सरकारी विषय होना चाहिए, तो सरकारी ऑफिस से निजी ऑफिस में भेजा जा सकता है। और सरकारी पत्र में क्या होता है, यह गोपनीय मामला शीघ्र कार्रवाई या ध्यानाकर्षण के लिए होता है।
आप किसी को नाम से लेटर लिख रहे हैं तो क्या करेंगे, वो निश्चित जरूरी है, जरूरी नहीं है लेकिन संभावना है कि गोपनीय मामला होगा, गोपनीय मामला हो सकता है, वो शीघ्र कार्रवाई के लिए हो सकता है। नाम से क्यों भेजेंगे, पर्सनली क्यों भेजेंगे, उसको ध्यान आकर्षण करने के लिए इस पर शीघ्र कार्रवाई की जाए, इस प्रकार से कुछ भी हो सकता है। प्रायः समान स्तर के अधिकारी द्वारा भेजा जाता है। अर्ध सरकारी पत्र जो है समान स्तर के अधिकारी द्वारा भेजा जाता है, किसी विशेष अधिकारी के नाम से भेजा जाता है। मैंने बताया अभी कि अर्ध सरकारी है तो किसी के नाम से व्यक्तिगत रूप से भेजा जाएगा। पीओ द्वारा देखा, पीओ द्वारा देखा जा सकता है, पीओ द्वारा देखा जा सकता है। ये पीए, पीओ मतलब पर्सनली आप प्रोफेशनली ऑफिसर, ऑफिसर का मतलब जिस ऑफिसर को भेजा गया है सिर्फ वहीं देखेगा, क्योंकि ये गोपनीय हो सकता है, अन्य कोई नहीं। जैसे पीए की बात करें, यहाँ पीए पर्सनल असिस्टेंट ये देख सकता है, यहाँ पीए नहीं देख सकता है। जिसको भेजा गया यानी कि ऑफिसर, ऑफिसर केवल देख सकता है, यानी जिस आदमी को भेजा गया सिर्फ वहीं देखेगा, क्योंकि हो सकता है इसमें कोई कोई गोपनीय बातें भी हो। और ये अगर सरकारी पत्र है तो वहाँ जो भी हैं वो जो भी अधिकारी और जो भी कर्मचारी उच्च स्तरीय हैं वो देख सकते हैं। यहाँ पर अर्ध सरकारी में व्यक्तिगत शैली में, क्योंकि किसी एक व्यक्ति को टारगेट करके एक व्यक्ति को, एक व्यक्ति को भेजा जा रहा है, तो जब एक व्यक्ति को भेजा जा रहा है व्यक्तिगत शैली में लिखा जाएगा, सीधी सी बात है। एक वचन में लिखा जाएगा, एक व्यक्ति को भेजा रहा है एक वचन में ही लिखा जाएगा, और उत्तम पुरुष में लिखा जाएगा, प्रथम मध्यम पुरुष उत्तम पुरुष, प्रथम पुरुष मध्यम पुरुष उत्तम पुरुष, उत्तम पुरुष मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष होता है ना, उत्तम पुरुष, उत्तम पुरुष मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष। उत्तम पुरुष क्या होता है, आई वी, मैं और हम, उत्तम पुरुष होता है। मध्यम पुरुष में तुम, तो तुम होगा यहाँ पर ना, किसी एक को टारगेट किया जा रहा है, सीधा कह रहा है ना कि आपको मैं भेज रहा हूँ, आपसे बातें कर रहा हूँ, तो मध्यम पुरुष में इसको, उत्तम पुरुष में इसको। सरकारी पत्र का प्रारूप, ये सरकारी पत्र का प्रारूप याद दे सकते हैं, यहाँ अर्ध सरकारी पत्र का प्रारूप दे सकते हैं। सरकारी पत्र में क्या होगा, प्रेषक, पदनाम और मंत्रालय अथवा विभाग जो भी हो उसका यहाँ लिखा जाएगा। यहाँ पत्र संख्या लिखी जाएगी, विभाग मंत्रालय और स्थान, स्थान दिनांक लिखा जाएगा। इसके बाद सेवा में इसको भेज रहे हैं प्रभारी अधिकारी या जो कुछ भी हो, तो उनका विभाग, नाम, पता, ना, स्थान। उसके बाद विषय लिखेंगे, विषय इसमें जरूरी होता है, विषय लिखना किस विषय में आप बात करना चाहते हैं। उसके बाद महोदय लिखकर अपना काम शुरू करेंगे यहाँ पर। उसके बाद अगर कोई संलग्नक है आपके पास उस संबंध में, जिस संबंध में पत्र लिख रहे हैं संलग्नक है उस चीज़ भी उसमें लगाने के लिए, तो वहाँ संलग्नक लिखकर यहाँ पर लिख सकते हैं कि प्रतिलिपि of this this this, marksheet सर्किट जो कुछ भी है उस संबंध में। और सरकारी पत्र क्या होता है, उसके बाद यहाँ पर भवदीय हस्ताक्षर करके अपना पदनाम और नाम और विभाग का नाम लिख देंगे, किसने भेजा है, किसने भेजा उसका। और सरकारी पत्र में क्या होता है, प्रेषक का नाम, पदनाम और पता, यहाँ भी होता है प्रेषक का नाम। यहाँ इसमें क्या होता है, मंत्रालय अथवा विभाग का नाम होता है, क्योंकि ये विभागीय स्तर पर भेजा जाता है, ये पर्सनली भेजा जाता है, तो प्रेषक का नाम और पदनाम पता भेजा जाएगा, लिखा जाएगा। फिर यहाँ पर विभाग कार्यालय स्थान दिनांक यानी कहाँ भेजा जा रहा है उसके बारे में हम मुहर लगा देंगे और विषय लिखेंगे, इसमें भी किस विषय पर बात करना चाहते हैं।
उसके बाद उसके बाद अपना यहाँ शुरू करेंगे अपना बात। उसके बाद प्रेषिती का पदनाम और पता जिसने भेजा है, प्रेषिती का पदनाम और पता और सद्भावनाओं सहित भवदीय, यानी कि यहाँ पर अपना नाम लिखकर हस्ताक्षर कर देंगे। नेक्स्ट है कार्यालय आदेश, अधिसूचना और परिपत्र। कार्यालय आदेश, अधिसूचना और परिपत्र में अंतर देखते हैं क्या है। कार्यालय आदेश, नाम से ही स्पष्ट है कि कार्यालय आदेश यानी कि किसी कार्यालय का आदेश है। अधिसूचना मतलब ये भी नाम से स्पष्ट है कि आधिकारिक रूप से सूचना है यह। और परिपत्र, परि का मतलब होता है चारों ओर, यानी कि ऐसा पत्र जो चारों ओर भेजा जा रहा है उसे परिपत्र बोलते हैं, सर्कुलर बोलते हैं। कार्यालय आदेश क्या होता है? किसी कार्यालय द्वारा अपने यहाँ कार्यरत अधिकारियों या कर्मचारियों के लिए समय समय पर जारी किए गए आदेशों की सूचना होती है। इसमें आदेशों की सूचना यानी कि कार्यालय को, कार्यालय जो है आदेश भेजता है किसी को। इसमें नियुक्ति पत्र हो सकता है, पदोन्नति हो सकता है, अवकाश हो सकता है, स्थानांतरण हो सकता है इत्यादि, कि आपको यहाँ से वहाँ स्थानांतरित किया जाता है, इस प्रकार से आदेश हो सकते हैं इसमें। नोटिफिकेशन में क्या होगा? अधिसूचना में, अधिसूचना आधिकारिक सूचना है एक प्रकार की, तो इसमें अनेक प्रकार की सरकारी सूचनाएं जैसे नियुक्ति, पद प्रतिनियुक्ति, सेवा विस्तार, स्थानांतरण, सेवानिवृत्ति, निधन आदि का सरकारी रूप से सूचना होती है इसमें। परिपत्र क्या होता है? जब कोई सरकारी पत्र अनेक विभागों अथवा कार्यालयों को भेजा जाता है, अनेक विभागों अथवा कार्यालयों को एक साथ भेजा जाता है तो उसे परिपत्र कहते हैं। परि मतलब चारों ओर, अपने विभाग के चारों ओर, यानी कि जितने भी कई विभागों को भेज दिया देना। सरकारी कार्यालय आदेश क्या होता है? केवल कार्यालय होता है, नियमों की जानकारी आदि इसमें हो सकती है। केवल कार्यालय होता है, कार्यालय टू कार्यालय जाता है और इसमें नियमों की जानकारी हो सकती है कि ये जानकारी है, इस प्रकार के नियम आज से लागू होते हैं, इसको आदेश आपको इस स्पष्ट किया जाता है। ये इस प्रकार के आदेश हो सकते हैं। स्पष्ट और सरल शब्दों में होना चाहिए, क्योंकि अपने कर्मचारी को भेज रहे हैं, आदेश दे रहे हैं, तो स्पष्ट होना चाहिए किस चीज़ का आदेश दे रहे हैं और सरल शब्दों में होना चाहिए ताकि वो समझ जाए। अनुभाग अधिकारी द्वारा जारी किया होता है, जो अनुभाग का सबसे बड़ा अधिकारी होता है उसी के द्वारा छोटे अधिकारियों को जारी, क्योंकि आदेश तो बड़े से छोटे को ही जाएगा ना, तो आदेश जो है कि जो बड़ा अधिकारी होता है अपने अधीनस्थ अधिकारियों को, अपने छोटे अधिकारियों को भेजता है, इस प्रकार का कार्यालय आदेश, क्योंकि आदेश बड़े से छोटों को ही जाता है। कार्यालयों के मध्य पत्र व्यवहार के रूप में प्रयुक्त होता है। विभाग का नाम बाईं ओर इसमें होता है, यानी कि इस साइड में विभाग का नाम होता है। सदैव वरिष्ठ से कनिष्ठ को भेजा जाता है, हमने बताया सबसे बड़े से छोटे को भेजा जाता है आदेश, क्योंकि है ये। मध्यम पुरुष शैली में लिखा जाएगा, मध्यम पुरुष शैली में से लिखा जाता है। अधिसूचना ये केवल कार्यालय नहीं है, ये कार्यालय जरूरी नहीं, कार्यालय कार्यालय भी होता है, लेकिन जरूरी नहीं कि हमेशा कार्यालय हो। ये कभी-कभी आम जनता से भी संबंधित हो सकता है, आम जनता को भी सूचना दी जा सकती है, आधिकारिक रूप से सूचना दी जा सकती है किसी चीज़ के बारे में। विधिक शैली में लिखा जाता है। विधिक शैली का मतलब कि कानूनी शैली में इसे लिखा जाता है, कानूनी रूप से, क्योंकि आधिकारिक सूचना है ना, तो इसलिए करना कानूनी रूप से।
आमतौर पर राष्ट्रपति या राज्यपाल द्वारा जारी किया जाता है और राष्ट्रपति राज्यपाल जो है कि एक संवैधानिक पद होता है, इसलिए ये जो इसकी शैली जो है विधिक शैली ही होती है। और क्योंकि राष्ट्रपति या राज्यपाल द्वारा आमतौर पर जारी जाता है, इसीलिए इसे आमतौर पर सरकारी गजट में प्रकाशित होना करना होता है। तो ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी कौन सा पत्र सरकारी गजट में प्रकाशित करना पड़ता है, तो अधिसूचना। तो इसे क्योंकि राष्ट्रपति अथवा राज्यपाल, हालांकि राष्ट्रपति और राज्यपाल, राष्ट्रपति अपने देश स्तर पर और राज्यपाल राज्य स्तर पर सबसे बड़ा होता है, लेकिन फिर भी वो संवैधानिक पद हो, पद होता है, इसलिए वो विधिक शैली में लिखा जाता है इसे। और इसलिए सरकारी गजट में इसे प्रकाशित करना होता है क्योंकि राष्ट्रपति और राज्यपाल की बातें हों। विभाग का नाम दाईं ओर इसमें होता है, अन्य पुरुष शैली में इसे लिखा जाता है, अन्य लोगों को भेजा जाएगा, अन्य पुरुष शैली में लिखा जाएगा। एक प्रकार की सरकारी घोषणा है यह और विभाग से संबंधित नहीं है, किसी पर्सनल विभाग से संबंधित नहीं, एक प्रकार की सरकारी घोषणा होती है। परिपत्र क्या होता है? ये किसी पर्सनल विभाग से संबंधित होता है यह परिपत्र, या किसी विभाग प्रधान कार्यालय की ओर से अधीनस्थ कार्यालय को भेजा जाता है। किसी विभाग की तरफ से, किसी प्रधान कार्यालय की तरफ से अधीनस्थ जो भी उसके अधीन कार्यालय है उस कार्यालय को भेजा जाता है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे ये किसी का कोई मतलब है नहीं, जैसे आपके आपके यहाँ होगा, आपके एरिया में होगा, डिस्ट्रिक्ट लेवल पर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट होता है, तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में सबसे बड़ा होता है डिस्ट्रिक्ट जज, और डिस्ट्रिक्ट जज के अंदर बहुत सारे एडीजे होते हैं, डीजे रैंक के अधिकारी होते हैं, एडीजे होते हैं, जेएम होते हैं, एजेएम होते हैं, सीजेएम होते हैं, इस प्रकार के बहुत सारे अधिकारी होते हैं और सब डीजे के अंदर में आते हैं। तो सब डीजे को अगर सब सभी डीजे जो सभी अधिकारियों को भेजाना चाहेगा कोई पत्र, तो सभी अधिकारियों को भेजेगा एक साथ, तो उसे सर्कुलर बोलेंगे, परिपत्र बोलेंगे। परि का मतलब चारों ओर सभी ऑफिसों में। जब किसी विषय तथा प्रेषक एक हो तथा पाने वाले अनेक हों, जब कोई विषय और प्रेषक एक हो तथा उसको पाने वाले, लेटर को पाने वाले अनेक हों, तब सरकारी पत्र ही परिपत्र बन जाता है। यह निश्चित रूप से सरकारी पत्र ही होगा क्योंकि सरकारी ऑफिस में ही भेजा जाता है, तो सरकारी पत्र ही परिपत्र बन जाता है। मूल पत्र सबको भेजा जाता है, जबकि सरकारी पत्र में प्रतिलिपि भेजी जाती है। जो है सरकारी पत्र जो होता है उसमें प्रतिलिपि भेजा जाती है, और लेकिन परिपत्र भी एक सरकारी पत्र होता है, लेकिन परिपत्र में मूल पत्र ही सबको भेजा जाता है। जो मूल रूप में पत्र होता है उसी को सबको भेजा जाता है और उस पर साइन करा लिया जाता है कि आपने सीन कर लिया, आपने देख लिया इस चीज़ को। समाचार पत्राचार में प्रकाशित होता है। सामान्य पत्राचार में, अगर पत्राचार में यानी कि न्यूज में प्रकाशित करना है तो गजट में प्रकाशित नहीं होगा, ये समाचार में सामान्य समाचार प्रकाशित होगा। ये विभाग से संबंधित होता है, हालांकि अधिकांश ये प्रकाशित नहीं किया जाता है। कार्यालय आदेश का प्रारूप ये है। कार्यालय आदेश।
अधिसूचना का प्रारूप ये है और सर्कुलर का प्रारूप आगे दिखाएंगे अभी। यहाँ पर देख सकते हैं कार्यालय आदेश का प्रारूप, यहाँ पर कार्यालय का नाम होगा, स्थान, दिनांक, उसके बाद यहाँ पर जो कुछ लिखना होगा उसके बारे में लिखेंगे। यहाँ पर हस्ताक्षर करेंगे, अपना पदनाम लिखेंगे। इसे यहाँ पर प्रतिलिपि निम्नलिखित को सूचनार्थी हो, प्रतिलिपि निम्नलिखित को सूचनार्थी है, जिसको जिसको प्रतिलिपि भेजना चाहे भेजना है तो वहीं भेजना है, तो प्रतिलिपि निम्नलिखित को सूचनार्थ है। और वहीं अगर सर्कुलर होगा तो प्रतिलिपि नहीं, मूल प्रति निम्नलिखित को सूचनार्थ हो। ये अधिसूचना है, इस प्रकार की एक अधिसूचना है, आधिकारिक रूप से सूचना है, ऊर्जा विभाग द्वारा भेजा गया है सबको कि प्रतिलिपि निम्नलिखित को सूचनार्थ हो, यानी कि इसमें प्रतिलिपि जाती है, किस किस विभाग को जाएगी, इस विभाग का नाम होगा। यहाँ पर दो विभागों को लिखा है, कई विभागों को भी लिखा जा सकता है। तो इन दोनों में क्या है, इन दोनों में क्या है, प्रतिलिपि जाती है, मूल प्रति नहीं जाती, फोटो स्टेट जाता है। और यहाँ पर क्या होता है, परिपत्र में फोटो स्टेट नहीं जाता है, मूल प्रति ही जाती है। यहाँ पर यहाँ पर प्रेषक का नाम लिखे किसने भेजा है, और सेवा में जिस जिसको सेवा में लिखना है, जो भी भेजना है, सेवा में पद जिस पोस्ट के लिए लिखना है, जिस स्तर के अधिकारियों को आदेश देना है, विषय लिखें, किस विषय पर बात करना चाहते हैं, महोदय लिख कर यहाँ पर अपना काम शुरू करेंगे। यहाँ स्थान दिनांक लिख देंगे, पत्र संख्या यहाँ पर लिख देंगे। उसके बाद यहाँ पर लिखेंगे संलग्नक, अगर कोई संलग्नक है तो उसमें डाल देंगे संलग्नक यहाँ पर लिख करके, यहाँ पर अपना भविष्य लिख कर हस्ताक्षर करके अपना पदनाम लिख देंगे। उसके बाद प्रतिलिपि निम्नलिखित को सूचनार्थ हो, प्रतिलिपि निम्नलिखित को सूचनार्थ हो, मूल लिपि होता है, मूल लिपि निम्नलिखित सूचनार्थ हो, ये यहाँ पर विभाग का नाम लिख देंगे, किस किस विभाग को भेज रहे हैं, यानी कि, कितने अधिकारियों को भेज रहे हैं उसको। इसमें मूल प्रति ही जाती है, परिपत्र है, सर्कुलर है, इसमें मूल प्रति ही जाती है, उसी प्रति पर सबका हस्ताक्षर करा लिया जाता है, सिग्नेचर करा लिया जाता है कि आपने देख लिया है। नेक्स्ट है कार्यालय आदेश, ऑफिशियल ऑर्डर, और कार्यालय ज्ञापन मेमोरेंडम, जिसे शॉर्ट में ज्ञाप भी बोलते हैं। कार्यालय आदेश नाम से यह स्पष्ट है कि कार्यालय का एक आदेश है। अभी हमने पढ़ा कार्यालय आदेश क्या होता है, फिर भी यहाँ पर एक बार देख लेते हैं। किसी कार्यालय द्वारा अपने यहाँ कार्यरत अधिकारियों कर्मचारियों के लिए समय समय पर जारी किए गए आदेशों की सूचना होती है, अभी हमने पढ़ा इस बात को, या किसी कार्यालय के सभी या कुछ अथवा किसी एक कर्मचारी से संबंधित हो सकता है। कार्यालय ज्ञापन में क्या होता है, यह किसी सरकारी कार्यालय में किसी विशिष्ट अथवा सामान्य मामले में एक कार्यालय विभाग से दूसरे कार्यालय अथवा विभाग को औपचारिक संदेश प्रसारित किए जाते हैं, अथवा एक कार्यालय से किसी व्यक्तिगत मामले में किसी मनुष्य को औपचारिक सूचना देनी होती है। इसका मतलब, इसका जो उद्देश्य सूचना देना होता है, इसका उद्देश्य आदेश देना होता है। यह कार्यालय विशेष तक प्रभावी होता है और यह कार्यालय के बाहर अन्य कार्यालयों अथवा व्यक्तियों तक भी प्रभावी हो सकता है। कार्यालय आदेश सदैव अधीनस्थ अधिकारियों और कर्मचारियों के लिए होता है, क्योंकि आदेश तो अधीनस्थ के लिए ही होगा।
और ये कार्यालय के, ये व्यक्ति विशेष के दृष्टिकोण से जारी किए जाते हैं। इसका पालन अनिवार्य रूप से किया जाना चाहिए। आदेश दिया गया है, ऊपर वाले अधिकारी ने आदेश दिया है तो पालन करना पड़ेगा अनिवार्य रूप से। यहाँ पर एक केवल एक संदेश होता है, यह ज्ञापन एक संदेश केवल होता है, तो जरूरी नहीं है कि वो पालन हो या ना हो। कार्यालय इसका उल्लंघन करने पर अनुशासनात्मक और दंडात्मक कार्रवाई हो सकती है, क्योंकि ऊपर वाला अधिकारी, बड़ा अधिकारी आपको आदेश दिया है तो उल्लंघन करेंगे तो दंड दे सकता है उसके लिए। यहाँ पर एक केवल एक संदेश होता है, इसलिए इसको पालन करना इच्छा पर निर्भर करता, जरूरी भी नहीं होता है। और क्योंकि इच्छा पर निर्भर करता है इसीलिए उल्लंघन होने पर सामान्यतः कोई कार्रवाई नहीं होती है। और क्योंकि उल्लंघन होने पर सामान्यतः कोई कार्रवाई नहीं होती, इच्छा पर निर्भर होता है, इसीलिए यह वाद योग्य नहीं होता है और ये वाद योग्य होता है। पद से परे जाकर सेवा शर्तों की उल्लंघन करने वाले आदेश की वैधता न्यायालय में वाद योग्य है, जबकि वाद योग्य नहीं है। कार्यालय आदेश के अनुशासनात्मक विषयों के लिए ऋण है। कार्यालय के अनुशासनात्मक विषयों के लिए, क्योंकि आ, आप अधिकारी आदेश दे रहा है और नीचे वाले अधिकारी के पालन ही नहीं करेंगे तो क्या मतलब आदेश का, तो इसलिए अनुशासन कैसे चलेगा, तो पालन कराया जरूर जरा जाना जरूरी होता है, इसलिए अनुशासन का ये ऋण माना जाता है। ये संचार प्रेषित की ऋण होता है, क्योंकि एक केवल सूचना होती है तो संचार संप्रेषण की ये ऋण माना जाता है इसे। ये उच्च अधिकारी के लिए, ये उच्च अधिकारी के स्तर से जारी होता है, यानी कि उच्च अधिकारी अपने अधीनस्थ अधिकारी को जारी करता है आदेश। और ये ज्ञापन जो होता है सदैव नियत प्राधिकारी के द्वारा जारी होता है, यानी कि एक उसके लिए नियुक्त होता है प्राधिकारी कि वो ज्ञापन जारी कर देगा, आप ज्ञापन जारी कर दो। यहाँ पर है प्रारूप, कार्यालय आदेश का प्रारूप, अभी हमने दिखाया था कार्यालय आदेश का प्रारूप, और कार्यालय ज्ञापन का प्रारूप ये है। कार्यालय ज्ञापन का प्रारूप यहाँ पर मंत्रालय विभाग का नाम हो जाएगा जिस मंत्रालय विभाग से भेजा जा रहा है। कार्यालय ज्ञापन विषय लिख देंगे, उत्पादन राजभाषा hindi का प्रयोग है, जो कुछ विषय है आपका लिख देंगे, उसके बारे में यहाँ पर लिखा जाएगा। उसके बाद वो नियुक्त जिसने हुआ है ज्ञापन देने के लिए नियुक्त अधिकारी है, वो अपना नाम और यहाँ पर विभाग लिखेगा। उसके बाद सेवा में दिस, उसके बाद आगे फॉरवर्ड कर देगा। नेक्स्ट है तार, टेलीग्राम इसे बोलते हैं तार। पहले चला करता था तार, जब मोबाइल व्हाट्सएप नहीं हुआ करता था तो तार चलाया जाता था। कोई ज़रूरी सूचना किसी कहीं तक पहुंचानी हो और आ, आती आवश्यक हो तो तार के द्वारा ही भेजा जाता था। यानी कि ये भी एक लेटर होता है, एक पत्र ही होता है, लेकिन ये ज़रूरी पत्र होता है, इसलिए सबसे तेज जाता है और इसे तार बोलते हैं, टेलीग्राम बोलते हैं। जब एक शहर से दूसरे शहर स्थान पर तत्काल सूचना भेजनी हो तो तार भेजा जाता है। इसमें संक्षिप्तता, संक्षिप्त किंतु स्पष्ट सूचना अनिवार्यता की स्थिति में भेजी जाती है, क्योंकि ये बहुत जल्दी पहुंचता है, इसलिए ये महंगा भी होता है, और महंगा होता है तो बहुत ज़्यादा इसमें लेंदी भी नहीं लिख सकते हैं, बस काम की बातें स्पष्ट रूप से लिख देना चाहिए, क्योंकि जितना ज़्यादा लिखेंगे उतना ज़्यादा पैसा लगेगा तो महंगा होता है, तो इस क्योंकि जल्दी पहुंचाना होता है ना, इसलिए। विश्वसनीयता और मान्यता वैधानिक है, इसकी विश्वसनीयता वैधानिक है, क्योंकि पहुंचाना है तो पहुंचाना ही है, सबसे पहले इसी को पहुंचाना है सभी लेटरों में।
कम शब्द कम शब्दों में सरलतापूर्वक लिखा जाना चाहिए, जैसे अभी मैंने बताया। कूट भाषा का प्रयोग होता है कभी कभी हमेशा नहीं, लेकिन कभी कभी जो महत्वपूर्ण होते हैं उसके बारे में कूट भाषा का प्रयोग होता है। कूट भाषा मतलब इंक्रिप्टेड फॉर्म में होता है। इंक्रिप्टेड फॉर्म का मतलब आप समझते हैं, अगर रीजनिंग पढ़ते हैं तो आपको खूब अच्छी तरह से जानता होगा कि एप्पल का मतलब एप्पल का मतलब क्यूएल जी पी आर है। एप्पल का मतलब क्यूएल जी पी आर है तो, तो आर्मी का मतलब क्या होगा? एप्पल का मतलब क्यू आर जी पी आर होता है, आर्मी का क्या मतलब होगा? इस प्रकार से रीजनिंग में खूब अच्छी तरह से पढ़ते हैं, इसी को इंक्रिप्टेड फॉर्म बोला जाता है। ये मैंने कुछ बनाया नहीं, अपने से लिख दिया ऐसे, कुछ पता नहीं कुछ होगा कि नहीं होगा, मैंने इसको समझाने के लिए बताया। शासकीय व शासकीय व राजकीय तार पर सर्विस स्टाम्प लगाया जाता है ताकि वो राजकीय तार समझ में आए। ऊपर नीचे दोनों दिशाओं में लिखा जाता है, वही मैं इसका एग्जाम्पल दिखा रहा हूँ। फॉर्म नीचे की लाइन के नीचे पता यदि विस्तृत रूप में लिखा जाए तो उसे पते में उसके शब्द में गिनती नहीं की जाती है। तार के प्रकार आपसे पूछा जा सकता है कि कौन सा तार का प्रकार नहीं हो सकता है, या इसमें इस चीज़ का प्रयोग होता है, कैसा तार होगा, कई बार पूछा भी गया है। राजकीय तार क्या होता है? राज्य की ओर से भेजा जाने वाला तार। राज्य का मतलब यहाँ सिर्फ स्टेट नहीं है, राज्य का मतलब केंद्र भी हो सकता है, क्योंकि पॉलिटी में राज्य केंद्र को भी कहते हैं। तो प्रांत अथवा राज्य की ओर से भेजा जाने वाला तार। अंतर्देशीय तार, अंतर्देशीय मतलब देश के भीतर, एक होता है अंतर्देशीय, एक होता है अंतर्देशी, दोनों अलग अलग चीजें होती है। तो देश के भीतर भेजे जाने वाले तार अंतर्देशीय तार। एक होता है अस्पष्ट भाषी तार, यानी कि साधारण भाषा में भेजे जाने वाले तार, यानी कि इंक्रिप्टेड फॉर्म में ना हो, वो साधारण भाषा में हो जो जिसे कोई भी पढ़ ले। बीजांक तार एक होता है, बीजांक तार यानी कि वहीं जो इंक्रिप्टेड फॉर्म में होता है, यानी कूट भाषा में जिसे लिखा जाता है इंक्रिप्टेड फॉर्म वाला, उसी को बीजांक तार बोलते हैं। एक होता है समुद्री तार। समुद्र कहाँ होता है? किसी देश के अंदर तो होता नहीं है, तो समुद्र तो बाहर होता है, तो समुद्री तार का मतलब विदेशों में भेजा जाने वाला तार। वो एक होता है द्रुत तार। द्रुत का मतलब सरकारी कार्य में किसी विषय को प्राथमिकता देकर प्राथमिकता देकर भेजे जाने वाला तार द्रुत तार कहलाता है। इन तारों को आप ध्यान रखेंगे, आसान ही है। ये तार का प्रारूप है, यहाँ पर राजकीय सेवा में नाम पता इत्यादि लिखेंगे। ये तार है, साधारण या द्रुतगामी है, साधारण है या द्रुतगामी, इसके बारे में लिखना है। साधारण है तो साधारण लिखेंगे, द्रुतगामी द्रुतगामी लिखेंगे। द्रुतगामी क्या मतलब है? किसी चीज के बारे में, किसी निश्चित विषय के बारे में ध्यान कर आकर्षित करना। तार के मुख्य भाग ये यहाँ पर लिखेंगे, जो कुछ भी आपको लिखना है। उसके बाद ये आपको लाइन मिलेगी, यहाँ पर ये लाइन मिलेगी इस प्रकार से, तार द्वारा न भेजे जाने के दिनांक स्थान। उसके बाद हस्ताक्षर अपना नाम यहाँ पर लिखेंगे, फिर एक लाइन यहाँ पर मिलेगी, ये लाइन अंतिम होती है। तो विभाग का नाम यहाँ पर लिखेंगे और संख्या लिखेंगे।
ये भी एक तार का प्रारूप है, यहाँ तार लिखा गया है, आप देख सकते हैं। पहले चलते थे, अब ये इन सब की, लेकिन जानना तो पड़ेगा ना। विज्ञप्ति, नोटिफिकेशन, विज्ञप्ति क्या होती है? विज्ञप्ति तो खूब अच्छी तरह जानते हैं। एक होता है वो, एक नोटिफिकेशन होता है, एक अभी मैंने पढ़ा आधिकारिक सूचना, आधिकारिक सूचना को भी इंग्लिश में नोटिफिकेशन बोलते हैं, और विज्ञप्ति इसको भी इंग्लिश में नोटिफिकेशन ही बोलते हैं, लेकिन hindi इसका याद करें, ये विज्ञप्ति है नोटिफिकेशन। शासन के दिन प्रतिदिन के प्रशासनिक कार्यों में ऐसे अनेक अवसर आते हैं जब किसी शासकीय सूचना अथवा निर्णय को लोक महत्व का मानते हुए उसका प्रकाशन राजकीय गजट में सर्वसाधारण को सूचनार्थ किया जाना आवश्यक हो जाता है, और इसी को विज्ञप्ति कहते हैं। इसका प्रयोग प्रचार के लिए किया जाता है। निम्नलिखित में से किसका प्रयोग प्रचार के लिए किया जाता है? कई बार क्वेश्चन आ चुका है, तो विज्ञप्ति का प्रयोग किया जाता है। विज्ञप्ति का मतलब वही चीज, जैसे पुलिस की वैकेंसी आ गई, APS की वैकेंसी आ गई, APS की वैकेंसी आ गई तो आपने नोटिफिकेशन डाउनलोड करके उसे पढ़ा, तो नोटिफिकेशन डाउनलोड करके आपने पढ़ा, तो नोटिफिकेशन में वो नोटिफिकेशन जो डाउनलोड किए हैं तो यहाँ पे क्या लिखा है, नोटिफिकेशन, वही नोटिफिकेशन ही विज्ञप्ति है। अब लिखते भी हैं, परमिशन मुझे लेना होता तो विज्ञप्ति संख्या दिस, उस पर ऊपर लिखा रहता ना विज्ञप्ति संख्या इतना, तो विज्ञप्ति संख्या विज्ञप्ति वही है। एक होता है प्रतिवेदन, किसी व्यक्ति वस्तु स्थान घटना के स्वदेश से निरीक्षण के उपरांत तैयार किया गया वह संपूर्ण विवरण जो उस व्यक्ति वस्तु घटना की वास्तविकता स्थिति प्रस्तुत करने के साथ साथ उपादेयता का भी परीक्षण प्रस्तुत करता है। यानी कि सीधा सीधा कहें कि प्रतिवेदन का मतलब होता है रिपोर्ट। रिपोर्ट किसी चीज पर रिपोर्ट देना है तो क्या करेंगे, उसका निरीक्षण परीक्षण करेंगे। उसका जब निरीक्षण करेंगे तो उसके बारे में रिपोर्ट देंगे कि कुछ में क्या कमियां हैं, क्या गलतियां हैं। तो प्रति रिपोर्ट आप समझते होंगे, तो रिपोर्ट को ही प्रतिवेदन समझें, रिपोर्ट ही प्रतिवेदन है। प्रतिवेदन के अंग, निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिवेदन का अंग नहीं है? ये कई बार क्वेश्चन बना है और बनने की संभावना है। तो प्रतिवेदन के अंग होते हैं वस्तुपरकता, यानी कि किस वस्तु के बारे में प्रतिवेदन रिपोर्ट किया जा रहा है उसके बारे में स्पष्ट होना चाहिए। स्पष्टता, उस वस्तु के बारे में स्पष्टता होनी चाहिए, उस प्रतिवेदन की स्पष्टता होनी चाहिए कि क्या स्पष्टता निकल कर आई है। निष्पक्षता, जब रिपोर्ट दे रहे हैं तो उसके बारे में निष्पक्ष होना चाहिए आपको, यानी कि जो भी रिपोर्ट देने वाला निरीक्षक है उसके उसको निष्पक्ष होना, निष्पक्ष भाव से उसका निरीक्षण करके तब रिपोर्ट देनी चाहिए, नहीं कि पक्षपात करे किसी पक्ष का। संक्षिप्तता, रिपोर्ट संक्षिप्त रूप में देना चाहिए किसी को। हालांकि आपके पास आपके पास फाइल उसकी होगी तो उस फाइल में डिस्क्राइब किया गया हो, विवरण होगा उसका, लेकिन रिपोर्ट जब भेजना होगा तो संक्षिप्तता के आधार पर भेजेंगे, थोड़े से बात में मूल बातों को लिखकर भेजेंगे। संतुलन होना चाहिए, वही चीज़ है, निष्पक्ष होना चाहिए, संतुलन।
विशेष अनुशंसा, रिपोर्ट करेंगे तो क्या करेंगे, किसी चीज़ को अनुशंसा करेंगे, जो भी रिपोर्ट करने वाला ऑफिस या विभाग होता है आप देख सकते हैं किसी बारे में अनुशंसा करता है, यानी कि अनुशंसा करने का मतलब कि वह एक प्रकार सा सलाहकारी संस्था होता है। प्रतिवेदन के प्रकार, प्रतिवेदन के प्रकार पांच प्रकार के प्रतिवेदन होते हैं। इन प्रकारों को याद करें, ये नहीं पूछा जाएगा कितने प्रकार के प्रतिवेदन होते हैं, लेकिन ये पूछा जाएगा आपसे कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिवेदन का प्रकार नहीं है। तो प्रशासनिक प्रतिवेदन होता है, विधिक प्रतिवेदन होता है, पत्रकारिता प्रतिवेदन होता है, साहित्यिक प्रतिवेदन होता है और सामाजिक प्रतिवेदन होता है। प्रशासनिक रिपोर्ट यानी प्रशासनिक संबंधी रिपोर्ट, विधिक संबंधी कानून संबंधी रिपोर्ट, पत्रकारिता संबंधी रिपोर्ट, साहित्यिक संबंधी रिपोर्ट और समाज से संबंधित रिपोर्ट, समाज की रिपोर्ट। तो ये सब आपको ध्यान रखना है। विज्ञप्ति का प्रारूप, विज्ञप्ति का प्रारूप, विज्ञप्ति का प्रारूप तो रोज देखते हैं आप, तो उसकी जरूरत है नहीं। प्रतिवेदन का प्रारूप आप देख सकते हैं। प्रतिवेदन का प्रारूप में सबसे पहले विषय ही लिखा जाता है और यही क्वेश्चन कई बार आया है कि किस पत्र में सबसे पहले विषय लिखा जाता है, तो प्रतिवेदन में, प्रतिवेदन में सबसे पहले विषय लिखा जाता है, तो विषय पहले लिखा जाएगा। उसके बाद जांच विवरण, समिति द्वारा जांच के जो की गई है तो जांच भी उस पर लिखे गए एक दो तीन चार पाँच छः छः के पैराग्राफ बना बना के लिखेंगे जो कुछ भी होगा। तो पहला पैराग्राफ का नाम नहीं डालेंगे, पहले ही बता चुका हूँ। दूसरा पैराग्राफ से नाम डाल, पहले पैराग्राफ का नंबरिंग नहीं करेंगे, दूसरे पैराग्राफ से नंबरिंग शुरू कर देंगे, दो तीन चार पाँच जो जहाँ तक होगा। उसके बाद अभिमत, समिति का अभिमत है, यानी कि समिति जो निरीक्षण की है उस पर समिति अपना, उस पर क्या अपना मत देती है उसके बारे में। उसके बाद निष्कर्ष के बारे में अगर कुछ कहना चाहते हैं शॉर्ट में कह सकते हैं, क्योंकि आप सलाहकारी हैं ना, कोई भी रिपोर्ट देने वाला वो सलाहकारी संस्था होता है। उसके बाद अपना सुझाव दे सकते हैं कि सुझाव, क्योंकि सलाहकारी हैं तो सलाह दे सकते हैं, सुझाव दे सकते हैं। उसके बाद सदस्य कौन कौन से उसमें शामिल हुए हैं, वो सभी सदस्य अपना हस्ताक्षर और नाम यहाँ पर लिखेंगे और डेट डाल देंगे। और उसके बाद अध्यक्ष अपना नाम यहाँ नीचे लिखेगा, यानी कि अध्यक्ष माना माना जाएगा कि अध्यक्ष इस चीज़ को भेज रहा है। हालांकि सभी सदस्यों के नाम यहाँ होंगे, लेकिन इसको प्राथमिकता दी जाएगी क्योंकि अध्यक्ष की तरफ से ही भेजा जा रहा है। प्रेस विज्ञप्ति, प्रेस विज्ञप्ति क्या होती है? मीडिया को सूचना देने हेतु लिखा गया पत्र जो होता है प्रेस विज्ञप्ति कहलाता है। मीडिया को सूचना देने के लिए कि मीडिया कोई घटना घटित हो गई है तो उसके बारे में अगर मीडिया को सूचना देना कि यहाँ पर यह घटना होती हुई तो प्रेस विज्ञप्ति भेजेंगे। निविदा, किसी निर्माण कार्य या सामान आपूर्ति हेतु नीलामी की सूचना के लिए, किसी निर्माण कार्य या सामान आपूर्ति हेतु नीलामी की सूचना, किसी ऑफिस में आप फिर कहीं भी कोई नीलामी की सूचना होती है, कुछ मान लीजिए कि सपोज करें फॉर एग्जाम्पल, अभी कूलर चल रहे हैं, गर्मी के दिनों में कूलर चल कल कूलर चल रहे थे, गर्मी के दिनों में खूब कूलर चल रहे थे। उसके बाद सपोज करें कि अब एसी का ज़माना आ गया, अब कूलर नहीं चलेगा, एसी लगेगा। अब सभी ऑफिसों में एसी लग गया। अब जब सभी ऑफिसों में एसी लग गया तो कूलर क्या होगा? कूलर तो अभी चल रहे थे, कूलर क्या होगा? तो कूलर को नीलाम कर दी जाएगी। और नीलामी जो जिस पत्र के माध्यम से नीलामी को नीलामी को नीलामी के लिए ये किया जाएगा, सबको सूचित किया जाएगा, उसी पत्र को निविदा बोलते हैं। अब थोड़ा सा पत्रों के बारे में संबंध, संबोधन, अभिवादन और अभिवेदन का देख सकते हैं। संबंध मतलब इनके किस किस के बाद में कौन किसको पत्र भेज रहा है, ये संबंध में आएगा। संबोधन में संबोधन किस प्रकार से करेगा, जैसे पिता पिता पुत्र को भेज रहा है पत्र तो किस प्रकार का संबोधन करेगा, प्रिय राहुल, प्रिय राधिका या कुछ भी जो। अभिवादन, अभिवादन यानी किस प्रकार से अभिवादन करेगा, अगर पिता है तो आशीर्वाद देगा। अभिवेदन, अभिवेदन मतलब अपने बारे में क्या लिखेगा कि हम तुम्हारे कौन हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल देख लें, पिता अगर पुत्र को भेज रहा है तो प्रिय एक्स वाई जेड लिखेगा, मतलब प्रिय राहुल, प्रिय राधिका, प्रिय रानिका या जो कुछ भी हो। इसके बाद अभिवादन में शुभ आशीर्वाद, पिता है तो शुभ आशीर्वाद देंगे पिताजी। अभिवेदन में लिखेंगे तुम्हारा शुभांशी। अगर पुत्र पिता को भेज रहा है तो लिखेगा पूज्य पिताजी, संबोधन में लिखेगा पूज्य पिताजी, पूज्य माताजी, जो कुछ भी। अभिवादन में सादर प्रणाम करेगा, सादर प्रणाम, आशीर्वाद तो देगा नहीं अपने पिता को, तो सादर प्रणाम करेगा। अभिवेदन में क्या लिखेगा, आपका स्नेहकांक्षी। गुरु अगर शिष्य को दे रहा है तो लिखेगा प्रिय रवि, प्रिय कवि, प्रिय सविता, प्रिय कविता, प्रिय नेहा, प्रिय जो कुछ भी होगा, प्रिय एक्स एक्स वाई जेड जो कुछ भी होगा, तो प्रिय उसके शिष्य का जो कुछ भी नाम हो। उसके बाद शिष्य को भेज रहा है तो अभिवादन क्या करेगा, शुभ आशीर्वाद। अपने शिष्य को भेज रहा है तो आशीर्वाद देगा, सीधी सी बात है। और अभिवेदन क्या करेगा, शुभ चिंतक, तुम्हारा शुभ चिंतक, गुरु शुभ चिंतक होता है यह। उसके बाद अगर शिष्य गुरु को भेज रहा है पत्र तो क्या होगा, आदरणीय पूजनीय गुरुदेव, आदरणीय पूजनीय गुरुदेव, क्योंकि आदरणीय मतलब आदर करने योग्य और पूजनीय मतलब पूजा करने योग्य, गुरुदेव पूजा करने योग्य होते हैं ना। <laughs> बोले आज के जो गुरुदेव अलग बात है, लेकिन गुरुदेव पूजा करने योग्य होते हैं, इसलिए पूजनीय को इसमें भी पूछा जाता है, पूजनीय इसी प्रकार से लिखा जाएगा। स्पेलिंग करेक्शन में भी पूछा जाएगा, वर्तनी शुद्धि में, वर्तनी शुद्धि में आपको लिख देगा पूजनीय, इस प्रकार से लिख देगा, तो ये गलत है और ये सही है। तो आदरणीय था पूजनीय गुरुदेव। अभिवादन कैसे करेंगे, सादर प्रणाम करेंगे, गुरुदेव को सादर प्रणाम करेंगे, चरण स्पर्श करेंगे। अभिवेदन में क्या करेंगे, आपका शिष्य लिखेंगे, आपका गुरु तो लिखने नहीं तो आपका शिष्य लिखेंगे। मित्र अगर मित्र को पत्र भेज रहा है तो क्या करेगा, प्रिय भाई, प्रिय बंधु, प्रिय एक्स वाई जेड, प्रिय एक्स जेड का मतलब नाम है, यानी कि प्रिय राहुल, प्रिय सखा, प्रिय दोस्त, प्रिय रागधिनी, प्रिय राधिका या कुछ भी जो कुछ भी। अभिवादन में क्या करेगा, नमस्कार करेगा।
और अभिवेदन में क्या करेगा? आपका स्नेहकांक्षी या आपका मित्र या आपका भाई, इस प्रकार से। संक्षेपण मूल पाठ से कितने शब्दों में लिखा जाना चाहिए? एक तिहाई शब्दों में लिखा जाना चाहिए। यहाँ पर थोड़ा सा प्रिंटिंग मिस्टेक आपको देखने को मिलेगा, मैं माफ़ी चाहूँगा इसके लिए, क्योंकि इतना समय नहीं था कि हमारा टाइपिस्ट बढ़िया से आप प्रिंट करे उसको मैं चेक करें, रिव्यू करूँ, तो इसलिए थोड़ा सा मिस्टेक देखने को मिल सकता है, थोड़ा सा मैनेज करेंगे। तो ये इसका आंसर है। यदि कोई पत्र सभी संबद्ध कार्यालय प्रेषित को, को प्रेषित किया जाता है तो उसे क्या कहते हैं? परिपत्र बोलते हैं। परिचित्र नहीं, परिपत्र बोलते हैं। हमने बताया परि का मतलब चारों ओर, सर्कुलर। प्राधिकरण को इंग्लिश में क्या कहते हैं? अथॉरिटी बोलते हैं। ये सभी जो है क्वेश्चन है, क्वेश्चन का फॉर्म है और क्वेश्चन के रूप में पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट है। आर्डर को आदेश बोलते हैं, आप जानते होंगे। एफिडेविट को बोलते हैं शपथ पत्र। पृष्ठ, क्योंकि आपके सिलेबस में एक चीज़ ये, ये भी है कि hindi टू इंग्लिश कन्वर्जन अथवा इंग्लिश टू hindi कन्वर्जन शब्दों का। पृष्ठांकन को बोलते हैं इंडोरिज्म, इनवायरमेंट। नोटिफिकेशन को बोलते हैं अधिसूचना। आगे हमने देखा विज्ञप्ति भी बोलते हैं नोटिफिकेशन को, लेकिन विज्ञप्ति और अधिसूचना दोनों आए तो अधिसूचना ही आप लगाएंगे, हालांकि दोनों नहीं आएगा। संलग्नक को बोलते हैं इंक्लोज्ड या संलग्न को, और संलग्नक बोलेंगे तो इंक्लोजर ले लेंगे। टेस्टिमोनियल को बोलते हैं प्रशंसा पत्र, टेस्टिमोनियल को बोलेंगे प्रशंसा पत्र। प्रोबेशनरी को बोलेंगे परिवीक्षाधीन, यानी कि परिवीक्षा काल, probationary, T I O N A R Y, probationary ऐसे बोलते हैं, प्रोबेशनरी मतलब प्रोबेशन काल, परिवीक्षा काल। कॉग्निजेबल ऑफेंस मतलब संज्ञेय, संज्ञेय अपराध, संज्ञेय अपराध। उसके बाद निराकरण को बोलते हैं अब्रोगेशन। क्रेडिटर ऋणदाता होता है, रोकड़िया बोलते हैं कैशियर को, एजेंट बोलते हैं अभिकर्ता। सुधार करना या असुरक्षित इम्प्रोवाइजेशन यानी कि सुधार करना, सुधार करना इम्प्रोवाइजेशन या असुरचना। रिमाइंडर को अनुस्मारक होता है, रिमाइंडर, रिमाइंडर मतलब अनुस्मारक। प्रतिपूर्ति रिइम्बर्समेंट। माफीदार आसामी यानी बेनिफिशियरी, बेनिफिशियरी होता है, मी नहीं होता, एन होता है, बेनिफिशियरी। कॉन्टिजेंट एक्सपेंडिचर आकस्मिक व्यय, कॉन्टिजेंट एक्सपेंडिचर होता है, एक्सपेंडिचर।
इंडिमिनिटी बॉन्ड यानी क्षतिपूर्ति बंध पत्र। अधिग्रहण का मतलब होता है एक्विजिशन। कोड ऑफ कंडक्ट आचार, कोड ऑफ कंडक्ट आचार संहिता। स्थानायन सब्स्टिट्यूट, स्थानापन्न होता है, स्थानापन्न सब्स्टिट्यूट। अद्यतन का मतलब होता है अप टू डेट, अद्यतन नहीं है अद्यतन है, अद्यतन का मतलब अप टू डेट। निविदा मतलब टेंडर, निविदा वह हमने एक पत्र के रूप में पढ़ाया था ना, निविदा टेंडर, जो भी वही नीलामी वाला था। लमसम एम है, लंपसम, लंपसम यानी कि लमसम पढ़ते हैं तो लमसम का मतलब होता है एकमुश्त। तदर्थ का मतलब एडॉक। ये सब क्वेश्चन के रूप में बनेंगे, आपको याद करेंगे। मेयर हेड का मतलब मुख्य लेखा शीर्षक। सुपरिंटेंडेंट का मतलब अधीक्षक होता है, सुपरिंटेंडेंट है ये, ये गलत लिखा गया थोड़ा सा। अब मूल का मतलब होता है सब्स्टिट्यूटिव। टैक्सेशन का मतलब करारोपण। रीअप्रोप्रिएशन, रीअप्रोप्रिएशन का मतलब ये ई है, रीअप्रोप्रिएशन का मतलब पुनर्विनियोग। इंस्ट्रक्शन का मतलब अनुदेश होता है, अनुदान का मतलब ग्रांट, न्यायाधिकरण का मतलब ट्रिब्यूनल, सेक्रेटरीट्स का मतलब प्रतिपूर्ति, निबंधन का मतलब डिक्लेरेशन, प्रत्यावेदन का मतलब कॉर्टियर्स प्रत्यावेदन, अर्ध न्यायिक का मतलब क्वासी जुडिशियल और न्यायिक का मतलब जुडिशियल, त्रैमासिक का मतलब क्वार्टरली, विचाराधीन का मतलब सब जुडिशियस, आवश्यक वस्तु का मतलब एसेंशियल कमोडिटीज, कमोडिटीज का मतलब वस्तु होता है, अभियोजन का मतलब प्रोसिक्यूशन और अर्धशासकीय पत्र का मतलब सेमी ऑफिशियल लेटर। ये आप याद करेंगे, क्वेश्चन के रूप में सब बनते हैं। एक क्वेश्चन यहाँ से बनता है, संक्षेपण की विशेषताएं, निम्नलिखित में से संक्षेपण की कौन सी विशेषता नहीं है? तो आप इस विशेषता को जान लीजिए और इसमें से जो नहीं आएगा, जो इसमें से बाहर आएगा उसे बता देंगे कि ये नहीं है। तो संक्षेपण क्या होगा? आकार में संतुलन होना चाहिए, परिपूर्ण होना चाहिए, जो बात कह रहे हैं वो बात पूर्ण होना, भले ही संक्षेप में हो लेकिन पूर्ण होनी चाहिए। विचारों की स्पष्टता होनी चाहिए, आप स्पष्ट विचार में लिखेंगे ताकि पता चले। भाषा की परिवर्तन हो चाहिए, भाषा की परिवर्तनशील होनी चाहिए, सुबोधता होनी चाहिए, सुसंबद्धता और क्रमबद्धता होनी चाहिए। एक के बाद जो बातें आएगी उसके बाद उसी को कहना है, मिक्स करके नहीं। उसके बाद ये जो है कि Letter Writting खत्म होता है, पत्र लेखन खत्म होता है।